आप उनसे पूछिए कि कब से हैं वो germany में, क्या उनकी पैदाइश germany में हुई है, कब आई थी, और जब से वो आए हैं तब से germany में क्या बदला है और भारत के बारे में germany में कैसे धारणा बदली है, पूछिए उनसे। आपके साथ कुछ पुरुष भी हैं, उनसे भी पूछिए। जी,
germany में मुझे हुए चौदह साल हुए हैं। हाँ जी।
कब से?
चौदह साल।
चौदह साल से। तो आपको लगता है कि पीएम मोदी की सत्ता में आने से भारत की छवि में सुधार हुआ है?
ऑफ कोर्स, बेशक। पीएम मोदी के आने की वजह से ही भारत सरकार का जो विकास हुआ है वो देखने लायक ही है, मतलब सबको पता।
आप पूछिए germany में इंप्रेशन चेंज हुआ है भारत के बारे में?
आप बताइए।
बेसिकली हम लोगों के यहाँ पर पंद्रह
germany में germany में क्या परसेप्शन है भारत को लेकर के, क्या सोचते हैं लोग?
germany में भारत को लेकर सोचते हैं कि बेसिकली जो हमारा IT field में आए हैं हम लोग यहाँ पर बीस साल से मैं यहाँ पर हूँ, जो सबसे पहले IT के लिए यहाँ पर वीज़ा खोला गया था तो उसमें मैंने यहाँ पर स्टार्ट किया था, तब से यहाँ पर IT की वजह से काफ़ी अच्छी वैल्यू बनी है और अभी काफ़ी स्टूडेंट्स आ रहे हैं यहाँ पर पढ़ने के लिए, उसकी वजह से बहुत अच्छी वैल्यू।
क्या बदलाव आप और देखते हैं
germany में, इंडिया में?
germany में भारत को लेकर के सोच में?
germany हाँ, सोच में काफ़ी अच्छी, क्या कहते हैं, जो हम लोगों ने अपने ऑफिस में सारे लोग काम कर रहे हैं वहाँ पर अच्छा अच्छा काम करते हैं, मेहनती हैं सब लोग, किसी भी दूसरी जगह उल्टे सीधे कामों में रहते नहीं है, तो उसके लिए बहुत अच्छा वैल्यू।
तो उनसे पूछिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मोदी जी के की वजह से भारत के बारे में धारणा बदली है?
हाँ, पीएम मोदी की वजह से भारत के बारे में धारणा बदली है?
डेफिनेटली बदली है, बहुत बदली है और I think हम लोग बहुत ज़्यादा मजबूत फील करते हैं, बाहर रह रहे हैं, हमारे अंदर एक सेंस ऑफ स्ट्रेंथ आई है और बदलाव आप महसूस कर सकते हैं। बर्लिन हाँ जी, मैं मिला, मैं पीएम मोदी से मिला, उनसे बात तो नहीं हो पाई बट उन्होंने मेरे साथ पिक्चर जरूर क्लिक करी।
पीएम मोदी से मिले आप? अच्छा। अच्छा, पिक्चर क्लिक की है आप, तो आप बहुत खुश नजर आ रहे हैं।
हाँ जी, मैं मुझे बहुत अच्छा लगा पीएम मोदी से मिलके and he is such a dynamic personality, he is the world leader now.
World leader है।
Definitely he is a world leader and I think हमको अभी दस साल पीएम मोदी को और रोकना पड़ेगा इंडिया में।
अच्छा, तो, तो देखिए ये लोग क्या सोचते हैं वहाँ के बारे में। आप कहाँ से, कब, कब से हैं यहाँ पे?
मुझे पाँच साल हो गए।
पाँच साल हो गए हैं।
I am an aerospace engineer, I am working in an aerospace company, they are making electric aircrafts.
बहुत बहुत बढ़िया।
Thanks.
तो इलेक्ट्रिक एयरक्राफ्ट बनाते हुए एरोस्पेस इंजीनियर है आप, आप किससे बात कर रही हैं?
हम लोग बहुत खुश हैं और हम मिलना चाहते हैं।
जी, आप कहाँ से आए हैं?
मैं गुजरात से हूँ।
आप गुजरात से हैं, यहाँ पे कितने समय से हैं?
दो हज़ार पंद्रह से आठ साल हो गए मेरे को।
आठ साल हो गए यहाँ पे। पीएम मोदी को लेकर के क्या सोचते हैं?
We are very positive about him. All the things that has happened since 2015 to 2022, when we look how our impression was as an Indian, things have changed.
चीजें किस किस लिहाज से, मतलब जैसे आप बोल रहे हैं इतने समय से आप हैं, तो पीएम मोदी के वहां पर सत्ता संभालने के बाद कितनी चीजें आप लोगों के लिए बदली हैं germany में?
I'll just give a small example. Uh, I came here in 2015. Modi was elected in 2014.
So,
हाँ, तो मोदी 2014 में, मैं इधर 2015 में। मेरे को इधर बैंक का अकाउंट खोलना था, उधर वहाँ मोदी ने जनधन अकाउंट खुलवा दिया।
हम्म।
मेरे को इधर गैस का, इलेक्ट्रिसिटी का लाइन चाहिए था, उधर वहाँ उज्ज्वला हो गया, उधर वहाँ गैस का हो गया। फिर मेरे को इधर घर लेने का इशू है, लेकिन इंडिया में मोदी ने सबके लिए आवास योजना कर दिया। मैं नहीं, मैं आ सकता हूँ।
वापस जाने की सोच रहे हैं आप?
In future after 20 years I feel that will be a better place, but it's better to be on both the sides.
hmm.
I will earn money and then I will contribute to my country. I would want to contribute to India.
ठीक है। आप पीएम मोदी को देख पाए हैं? नहीं, अभी नहीं।
मैं देख पाया हूँ और I was in the main group जहाँ पे फोटोग्राफ्स में भी था, तो I could meet him.
डेलीगेशन। ठीक है। आप कहाँ से आए हैं?
Uh, या मैं बैंगलोर से हूँ।
बैंगलोर से हैं आप?
या uh, लेकिन मैं रहता हूँ बर्लिन में ही। uh, या।
ठीक है, ठीक है। तो आनंद, आपने सुना कि यहाँ पर लोगों में कितना ज्यादा उत्साह है और पीएम मोदी को लेकर के इनकी सोच की इनको भी कितने फायदे हो रहे हैं। और देखिए अब ये कंपैरिजन करने लगे हैं germany और भारत का। कुछ लोग ऐसे हैं जो बोल रहे हैं कि यहाँ पे उनको मुश्किलें हुई लेकिन वहां पर चीजें आसान हो रही हैं।
देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को वर्ल्ड लीडर मान रहे हैं। वो कह रहे हैं कि भारत की गरिमा बड़ी है, कि भारत की जो डिप्लोमेसी का डंका, भारत की पॉलिसीज का डंका और उस पासपोर्ट पर जो वजन आया है, यही हमारा ब्लू टिक है। मैं कहता हूं ये जो ब्लू कलर का हमारा पासपोर्ट है, यही हमारा सबसे बड़ा ब्लू टिक है। और उसका अगर वजन बढ़ता है, उसकी गरिमा बढ़ती है, तो हम सब भारतीयों के लिए बहुत बड़ी गर्व की बात है। और हम सबका वही कर्तव्य भी है। जैसे उन्होंने कहा कि मैं देश के बाहर रहकर भी देश के लिए कुछ करना चाहता हूं। ये जो आप देख रही हैं आपके आसपास, ये एक समय पर नहीं हुआ करता था। लोग अपने आप को भारतीय कहने से शर्माते थे, लेकिन अब गर्व से कह रहे हैं कि हम भारतीय हैं। जसप्रीत, ये बहुत बड़ा मैसेज है जब प्रधानमंत्री अभी germany जा रहे हैं और वहां गए हैं। ये चेंज बहुत जगह देखने को मिल रहा है। मैं फिर आपकी ओर रुख करूंगा। मैं जरा अपने दर्शकों को कुछ और भी बताना चाहता हूं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यूरोप में पैंसठ घंटे रहेंगे। अब इन पैंसठ घंटों में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का एजेंडा क्या रहने वाला है, आपको दिखाते हैं। पीएम मोदी बर्लिन पहुंचे, उसके बाद कुछ देर बाद वो जर्मन चांसलर से द्विपक्षीय बातचीत करेंगे। बर्लिन में होटल पहुंचने पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से कई भारतीय मिले भी, तो germany के चांसलर से मीटिंग करेंगे। फिर वो डेनमार्क जाएंगे जहां इंडिया नॉर्डिक समिट में वो शिरकत करेंगे। उसके बाद राष्ट्रपति मैक्रों से वो फ्रांस में बातचीत करेंगे। तो पैंसठ घंटे यूरोप में, और इनका शेड्यूल देखिए इतना पैक्ड, कोई भी समय सांस लेकर आराम करने के लिए नहीं, सिर्फ काम कर रहे हैं वो भी भारत के लिए। आप एजेंडा देखिए, छठे भारत germany इंटर गवर्नमेंटल की अध्यक्षता करेंगे। उसके बाद डेनमार्क में वो आर्थिक सुधार, जलवायु परिवर्तन और रिन्यूएबल एनर्जी पर चर्चा करेंगे। फ्रांस में इंडो फ्रांस के अगले दौर के स्ट्रेटेजिक पर पार्टनरशिप की बात करेंगे, खासकर रफाल विमानों के बाद अगला कोलैबोरेशन क्या और अगली खेप कब आएगी रफाल विमानों की। भारत और फ्रांस के बीच स्ट्रेटेजिक एंगेजमेंट बहुत बड़ा है, germany के साथ भी।
मोदी और चांसलर business इवेंट को में को संबोधित करेंगे। germany देखिए चीन से बहुत मार खा चुका है, कम से कम 50 से 55 प्रतिशत germany का बैलेंस ऑफ ट्रेड सिर्फ चीन पर निर्भर है और वो उस निर्भरता को कम करना चाहता है। यही मौका भारत के लिए है। आइसलैंड, नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड सबके वरिष्ठ नेताओं के साथ प्रधानमंत्री की मुलाकात है। ये वो बाल्टिक नेशंस हैं जो अभी रूस से झल्लाए हुए हैं। फिनलैंड आपको पता है नेटो में आ, आ, हिस्सेदारी और नेटो में शामिल होने के लिए अपना प्रस्ताव पेश करने वाला है, आवेदन पेश करने वाला है। यही बात और यहीं पर इन सारे देशों की इन्वेस्टमेंट्स भी, उनका भी रुझान चीन पर बहुत ज्यादा निर्भर थे। अब वो वहां से हटकर ऑल्टरनेटिव मार्केट को देखना चाहते हैं, जहां फिर भारत आके खड़ा होगा और कहेगा आइए हमसे जुड़िए, हमारे साथ काम कीजिए, व्यापार कीजिए। यही बात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करेंगे। ऊर्जा सुरक्षा और आर्थिक संबंधों पर जोर फ्रांस के साथ। germany का कम से कम 70 से 80 प्रतिशत गैस का भुगतान रूस करता है, तो उस डिपेंडेंस को कम कैसे किया जाए? फ्रांस के लिए भी एक मजबूरी है, तो फ्रांस के लिए क्या कोई और विकल्प आएगा? और टेक्नोलॉजी आदान प्रदान और भारत में मेक इन इंडिया दुनिया के लिए, ये सारे विषय हैं जिस पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बात करेंगे और इन सबसे मिलेंगे। जसप्रीत फिर हमारे साथ हैं। जसप्रीत, एजेंडा तो बहुत टाइट है, शेड्यूल भी बहुत पैक्ड है, अभी फिलहाल कहां है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी?
जी। बिल्कुल, देखिए उनका शेड्यूल काफी ज्यादा टाइट है। मैं आपको बता दूं कि पीएम मोदी लगभग जो यहाँ का समय है पौने बारह बजे, यानी कि अब से कुछ देर बाद, लगभग पौने दो घंटे बाद वो जर्मन चांसलर से मुलाकात करने वाले हैं। वहीं पर आनंद उनको गार्ड ऑफ ऑनर दिया जाएगा सबसे पहले, उसके बाद उनकी वार्ता होने वाली है। ये वन टू वन मुलाकात है, काफी अहम ये मुलाकात होने वाली है क्योंकि जब से वो नए चांसलर बने हैं पिछले साल, उसके बाद ये पीएम मोदी की उनसे पहली मुलाकात होगी जिसमें कई मुद्दों पर चर्चा होगी। आपने आईजीसी का जिक्र किया जिसमें दोनों पक्षों के मंत्री मौजूद रहते हैं, वो काफी ज्यादा अहम हो जाता है जिसमें दोनों पीएम मोदी और जर्मन चांसलर इसकी सह अध्यक्षता करेंगे। इसके बाद देखिए ये कॉमर्स बैंक है जहां पर एक business डेलीगेशन को उन्होंने संबोधित करना है। यहीं पर ये जो होटल के बाहर हम मौजूद हैं, एडलॉन होटल के बाहर हम लोग मौजूद हैं जहां पर पीएम मोदी इस वक्त मौजूद हैं।
जी।
इसी से कुछ कदमों की दूरी पर ये कॉमर्स बैंक है और इसके पीछे आप यहां पर देख सकते हैं आनंद, जो सांस्कृतिक कार्यक्रम होने वाले हैं वो यहीं पर होने वाले हैं। ये गेट के यहीं पे जो ऐतिहासिक गेट है जिसको स्पेशली आज के लिए भारतीय समुदाय ने ही बुक किया है और यहाँ पर हलचल काफी ज्यादा बढ़ चुकी है। ये देखिए ये डांस की प्रैक्टिस भी वहां पर लोग करते हुए, क्योंकि ये तमाम परफॉर्मेंसेस होने वाली हैं और शाम को एक बड़ा इवेंट।
तो मैं आपसे आग्रह करूंगा, आपसे आग्रह करूंगा कि धीरे धीरे अपने वीडियो जर्नलिस्ट के साथ उसी तरफ बढ़े, उस ब्रैंडनबर्ग गेट की तरफ बढ़े जहां पर बहुत सारे कॉन्सर्ट्स भी होते हैं। मैं जैसा कह रहा हूं, 2006 में जब फुटबॉल वर्ल्ड कप हुआ था तब तो यहां मेला लगा हुआ था, पैर रखने की जगह नहीं थी, वो आलम ही कुछ और था, sports का मजा कुछ और है। लेकिन आज अब politics की बात है और भारतीय समुदाय, भारत के तिरंगे की बात है, भारतीय मूल के लोगों की बात है और भारत के प्रधान।